हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, welcome back to my channel. और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ आम की kheer recipe, जो खाने में बहुत ही डिलीशियस होता है। आम सभी को पसंद होता है, लेकिन अगर आप इसे खीर बना के खाओगे तो ये और भी टेस्टी लगने वाली है। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे खीर के लिए आधा कटोरा चावल लिया है। इसे मैं अच्छी तरह से धो के साफ़ कर लूँगी। धोने के बाद इसे 10 से 15 मिनट तक हमें सोक कर लेना है ताकि ये चावल अच्छे से फूल जाए। खीर बनाने के लिए मैंने यहाँ पे मिट्टी का बर्तन का इस्तेमाल किया है। आप चाहो तो इसे नॉर्मल बर्तन पे भी बना सकते हो। मैंने यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाला है ताकि दूध नीचे चिपके ना और वो जले ना। तो बस यहाँ पे मैंने एक लीटर दूध इस्तेमाल किया खीर बनाने के लिए और इसे हमें मीडियम फ्लेम पे गरम करना है। दूध में जब अच्छा उबाल आ जाए तब हम इसमें सोक किया हुआ rice जो हमने रखा था इसमें हम ऐड कर देंगे और इसे मीडियम फ्लेम पे हमें कुक करते रहना है। चावल को पकने में 10 से 12 मिनट लग सकते हैं मीडियम फ्लेम पे और इसे हमें अच्छी तरह से पकाना है और गाढ़ा होने तक हमें इसे कुक करते रहना है। आप 10 से 12 मिनट के बाद देखेंगे कि ये उबलते हुए बहुत अच्छी तरह से चावल पक जाएँगे, सॉफ्ट हो जाएँगे और थोड़ा ये गाढ़ा हो जाएगा। इसमें मैंने थोड़ा सा केसर इस्तेमाल किया है ताकि टेस्ट भी अच्छा आए और देखने में भी बहुत ही प्यारा सा एक कलर आ जाए इसमें। आप चाहो तो इसमें थोड़े से ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हो अपने पसंद के, लेकिन मैंने ड्राई फ्रूट ऐड नहीं किया है क्योंकि आम का खुद का एक बहुत ही अच्छा फ्लेवर होता है जिससे ये खीर बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो ये मैंने केसर ऐड करके इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी और जब ये गाढ़ा हो जाए तब हम इसमें थोड़ा सा इलायची का पाउडर ऐड कर देंगे। देखिए 10 से 12 मिनट के बाद ये खीर बिल्कुल गाढ़ी होती जा रही है। बस इसी तरह से हमें इसे पकाना है। थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल के अब इसे हमें कुक कर लेना है, बिल्कुल इसी तरह से। ये देखिए बहुत अच्छी तरह से पक गया है और ये मिट्टी के बर्तन में पके हुए चावल और भी टेस्टी बने थे फ्रेंड्स। अगर आपके पास ये आ, मिट्टी के बर्तन हैं तो आप इसमें ज़रूर बनाइए। आम तो हम सबकी फेवरेट होती है, लेकिन अगर आप इसे खीर बना के खाओगे तो बहुत टेस्टी लगने वाली है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी चीनी। टेस्ट के अकॉर्डिंग जितना आप मीठा खाना पसंद करें इसमें चीनी ऐड करके अच्छी तरह से मिक्स कर दे और गैस का फ्लेम बंद कर दे। बहुत ज़्यादा थिक नहीं रखना है, बिल्कुल इसी तरह से हमें इसे ठंडा कर लेना है थोड़ी देर। जब ये तो पूरा अच्छे से ठंडा हो जाए तब हम इसे आ, mango का पल्प इसमें ऐड करेंगे। तो mango का पल्प के लिए मैंने यहाँ पे एक mango का इस्तेमाल किया है। इसे मैं इस तरह से कट कर लूँगी ताकि इसका पल्प अच्छी तरह से निकल जाए। बिल्कुल आप चाहो तो जैसे भी आप आ, कट करना चाहो इसे कट कर सकते हो, लेकिन इस तरह से अगर आप कट लगाते हो mango पे तो उसके जो पल्प है वो बहुत ईजिली निकल जाते हैं। फ्रेंड्स, आम तो हम सबकी फेवरेट होती है और आम के सीज़न में आम खाना सभी को बहुत पसंद होता है, लेकिन अगर आप इससे खीर बना के ट्राई करते हो तो और भी बहुत ही टेस्टी ये डेजर्ट बन के तैयार होगी, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें।
तो मैंने mango के जो पीसेस थे उसे मिक्सी में ऐड कर दिया है और इसका एक पेस्ट जैसा तैयार कर लिया है। अब इस पेस्ट को मैं kheer में ऐड कर दूंगी जिसे मैंने बना के तैयार किया है। देखिए इस तरह से हमें ऐड कर देना है और साथ में इसमें ऐड करेंगे कुछ कटे हुए mango के पीसेस, ताकि ये जब हमारे मुंह पे बाइट आए तो ये बहुत ही टेस्टी लगे। और इसे हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। आप फ्रेंड्स ये kheer ठंडी ठंडी भी सर्व कर सकते हो। ये खाने में बहुत टेस्टी लगती है, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है mango का और kheer का इसमें। तो इसे आप इस, इस मौसम में ज़रूर ट्राई करें। फ्रेंड्स अगर आपको मेरी ये kheer की रेसिपी अच्छी लग रही है तो फ्रेंड्स इसे लाइक करना ना भूलें और अपने फैमिली फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर करें। देखिए इसे मैं एक मिट्टी के बर्तन पे सर्व करके दिखा रही हूँ और ये बहुत ही अच्छा और टेस्टी और यमी बनके तैयार हुआ था।
और इसके ऊपर।
मैंने कुछ गार्निश किए हैं आ, केसर के साथ और आम के पीसेस के साथ। तो अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक करें और चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब करें। Thank you.